Hello everyone, welcome to our channel. कल समहाउ क्लास पॉसिबल नहीं थी, मैंने आप लोगों को इसके बारे में बताया था and thank you so much, आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया उसके लिए, स्पेशली मेरे ग्रुप के जो स्टूडेंट हैं उनको थैंक यू सो मच। तो जो हमारा लेक्चर चल रहा था उसमें हमने हर्बर्ट स्पेंसर की sociology के बारे में पढ़ा था, तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम पढ़ेंगे emile durkheim की sociology के बारे में कि उन्होंने क्या क्या सिद्धांत दिए और क्या क्या उनके फेमस वर्क्स रहा है, उनका जीवन, उनका व्यक्तित्व, कृतित्व, इन सब के बारे में हम थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे। तो आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगेगा। अगर लेक्चर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कर दीजिए क्योंकि काफ़ी यूज़फुल है ये वीडियो। तो ऐसे ही देखते रहिए, चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं। तो Emile Durkheim, first of all तो हम जानते हैं कि ये कहाँ के समाजशास्त्री थे? फ्रांस के, ठीक है, ये फ्रांस के समाजशास्त्री थे। अगर अगस्त कॉम्ट के बाद किसी समाजशास्त्री का उतना ही महत्वपूर्ण योगदान है समाजशास्त्र के क्षेत्र में तो वो emile durkheim है। वस्तुतः जो अधूरा कार्य कॉम्ट ने छोड़ दिया, क्योंकि कॉम्ट ने नामांकन कर दिया एक नवीन शास्त्र का, लेकिन उसको अधूरेपन के साथ ही वो छोड़ के चले गए। किस तरीके से उसकी अध्ययन विधियां होंगी, उसमें क्या अध्ययन किया जाएगा, क्या नहीं किया जाएगा, ये सब कुछ डिफाइन करने में वो असमर्थ रहे। तो जो अधूरा कार्य कॉम्ट ने छोड़ा था उसको पूरा करने का जिम्मा लिया emile durkheim ने। फ्रांस के वो भी थे, फ्रांस के ये भी थे, तो उनके अधूरे कार्य को इन्होंने पूरा किया। इन्होंने समाजशास्त्र को वास्तव में वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करने की पद्धतियों के बारे में बताया, अध्ययन विधि क्या होगी उसके बारे में बताया, जो विषय सामग्री क्या हो सकती है उसके बारे में बताया। तो ये सब कुछ आपके दुर्खीम ने चीज़ों को क्लियर किया कि समाजशास्त्र में क्या क्या चीज़ें और कैसे स्टडी की जानी, तो उसको एक वैज्ञानिक स्वरूप प्रदान किया दुर्खीम ने। कॉम्ट ने क्या किया, एक नवीन शास्त्र का जन्म दे दिया, तो उनको पिता बोला जाता है, लेकिन उसको एक वैज्ञानिक स्वरूप प्रदान किया दुर्खीम ने, तो इनको वास्तविक पिता कहा जाता है। जैसे आपके जो पिता होते हैं, आपके माता पिता होते हैं, वो आपको जन्म देते हैं, आपको जन्म के बाद प्राथमिक जो समाजीकरण होता है, प्राथमिक संस्कार होते हैं, वो देते हैं। लेकिन वस्तुतः एक व्यक्ति को कौन बनाता है? टीचर। एक अध्यापक जैसा चाहे एक बच्चे को वैसा ढाल सकता है।
एक कच्चे घड़े की जो मिट्टी होती है बच्चे की, उसको जिस दिशा में चाहे उस दिशा में वो ढाल सकता है। तो वैज्ञानिक स्वरूप उसको जो एक मतलब एक स्वरूप जो होता है वो प्रदान करता है एक अध्यापक। तो वैसे ही इन्होंने किया कि नामांकन कर दिया कॉम्ट ने, लेकिन इन्होंने समाजशास्त्र जैसे एक नवीन विषय को एक वैज्ञानिक स्वरूप प्रदान किया, उसको एक ढांचा, एक स्वरूप में ढाला। इनका जन्म हुआ था 1858 में और 1917 के आसपास में इनकी मृत्यु हुई, 1970 में। तो अठारह सौ अट्ठावन में इनका जन्म हुआ, 1917 में इनकी मृत्यु हुई। फ्रांस के ये समाजशास्त्री थे, काफ़ी प्रसिद्ध। तो अब हम देखते हैं इनकी कुछ प्रसिद्ध कृतियाँ, क्या-क्या इन्होंने बुक्स, इनका जो वर्क्स है, क्या-क्या इन्होंने चीज़ें लिखी हैं। तो जो इनकी पहली बुक है वो है the division of labour in society. The division of labour in society, ये बुक आई थी 1893 में। मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें बाय मिस्टेक प्रिंट हो गया था, तो आप लोग के काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे, तो मैंने पिन्ड कमेंट में दे दिया था। देखिए, कभी भी कोई भी कंफ्यूजन हो तो जो पिन कमेंट होता है उसको चेक कर लीजिए, क्योंकि कई बार हो जाता है बाय मिस्टेक कुछ चीज़ हो जाती है तो उसको मैं करेक्ट कर देती हूँ। तो इनकी पहली पुस्तक आई the division of labour in society, कि समाजों में किस तरीके से श्रम विभाजन है, पहले किस तरीके से श्रम विभाजन था, अभी किस तरीके से है, श्रम विभाजन है तो क्यों है, इसके क्या प्रकार हैं और क्या इसके कुछ दुष्प्रकार भी हैं, ये सभी के बारे में इन्होंने डिस्कस किया अपनी पुस्तक the division of labour in society, जो कि आई थी 1893 में, अठारह सौ तिरानबे में इनकी पहली पुस्तक the division of labour in society. Second book इनकी आई the rules of sociological method. Rules of sociological method ये पुस्तक कब आई? ये आई 1895 में। टू टू ईयर का स्टार्टिंग की बुक्स में गैप रहा है। तो पहली पुस्तक आई कि समाज में श्रम विभाजन, वो आई 1893 में। सेकेंड आ गई the rules of sociological method 1895 में, कि समाजशास्त्र की पद्धति के क्या नियम हो सकते हैं। एक तरीके से समाजशास्त्र के पद्धति शास्त्र को इन्होंने डिफाइन किया इस वाली पुस्तक में, जो ये इनकी सेकेंड थी the rules of sociological method. Third इनकी most important book the suicide 1897 में, जो अठारह सौ सत्तानबे में इन्होंने लिखा अपनी पुस्तक द सुसाइड। इनसे पहले माना जाता था कि जो आत्महत्या है ये एक व्यक्तिगत घटना है, व्यक्ति अपने जीवन से परेशान होकर के, ऊब करके, त्रस्त होकर के सुसाइड कर लेता है।
लेकिन दुर्खीम ने कहा कि नहीं भैया, ऐसा नहीं है, जो कुछ भी है समाज में उसका कारण समाज स्वयं है। तो यदि समाज में आत्महत्या हो रही है तो उसका कहीं ना कहीं रीजन समाज ही है। तो आत्महत्या को इन्होंने सामाजिक कारण के द्वारा निर्देशित एक घटना माना कि व्यक्ति का कृत्य तो है, व्यक्तिगत घटना तो है, लेकिन इसके रीजन क्या है? इसके रीजन है समाज में निहित। समाज प्रेरित करता है व्यक्ति को कि वो सुसाइड करे। अब चाहे तो वो उस पर ज़्यादा नियंत्रण लगा करके या बिल्कुल नियंत्रण ना करके, या फिर घनिष्ठ संबंधों के आधार पे या फिर दूरी के संबंधों के आधार पे, तो ये सब कुछ समाज के हाथों में होता है। वो ही व्यक्ति को इतना प्रेशराइज कर देता है कि व्यक्ति सुसाइड करता है। तो आत्महत्या के उन्होंने सामाजिक कारणों के कारण उत्प्रेरित घटना माना, द सुसाइड बुक 1897 में। तो आत्महत्या के उन्होंने एक तरह से वैज्ञानिक अध्ययन किया सबसे पहले। फिर फोर्थ इनकी बुक आई the elementary forms of religious life 1912 में, 1912 में the elementary forms of religious life. ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है कि किस तरीके से प्रारंभ में धर्म का स्वरूप था, किस तरीके से धर्म उत्पत्ति में आया, धर्म का जो उद्भव है, धर्म का विकास है, किस तरीके से हुआ, प्रारंभ में लोग क्या मानते थे, उसके बाद क्या मानने लगे। तो इसको बिल्कुल वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करके उन्होंने बताया, टोटम के आधार पर डिफाइन किया सारी चीजों को। तो ये इस वाली पुस्तक में the elementary forms of religious life जो कि आई 1912 में। उसके बाद एक और इम्पोर्टेंट बुक है द मॉरल एजुकेशन 1925 में, 1925 में आई द मॉरल एजुकेशन, ये भी काफी इंपॉर्टेंट बुक है। तो ये पांच इंपॉर्टेंट बुक है। वैसे इनकी कृतियां बहुत सारी हैं, बट अभी मैंने इनको इन्हीं को ज़्यादा लिया है क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ज़्यादातर यहाँ से पूछ लेता है। तो ये थी इनकी कृतियां। अब अगर हम दुर्खीम को पढ़ रहे हैं तो दुर्खीम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? दुर्खीम ने समाज को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दे दी कि जो कुछ भी हो रहा है उस घटना के पीछे समाज है, सामाजिक कारक है, सामाजिक परिस्थितियां हैं। तो जो कुछ भी हो रहा है उसके पीछे समाज उत्तरदायी है। तो वो इनके अगर हमें पूरी थ्योरीज को पढ़ना है, पूरी थ्योरीज को समझना है, तो एक कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया सोशल फैक्ट। अगर सोशल फैक्ट को हमने समझ लिया तो लगभग इनकी पूरी sociology हमारे दिमाग में घुस जाएगी, क्योंकि काफी सारी चीजें इन्होंने इसी के बेस पे बताई। तो सोशल फैक्ट क्या होता है हम ये समझेंगे, ठीक है। क्या है सोशल फैक्ट? तो फर्स्टली समझते हैं कि फैक्ट क्या होते हैं। तथ्य, तथ्य क्या होता है? तथ्य क्या मतलब होता है कि कोई भी आनुभविक प्रमाण, एक ऐसी चीज, एक ऐसा प्रमाण जो कि हमने अनुभवों के आधार पर, हमारी जो इंद्रियों ने अनुभव किया या हमने जो अवलोकित किया, जिसका आ, कुछ हद तक हमें वैज्ञानिक तरीके से एक वास्तु के जैसे हमने अवलोकित किया, तो आनुभाविक प्रमाण वही हो गया फैक्ट। हम लोग बोलते हैं ना कि फैक्चुअल बातें करो, तो फैक्चुअल का मतलब होता है तथ्यात्मक। तथ्यात्मक जो चीज अवलोकित है और वो प्रमाणित की जा सकती है। प्रमाण का मतलब हुआ जिसको कि सिर्फ ऐसा नहीं कि हमने फील कर लिया वही है, जिसको हमने अध्ययन किया, लेकिन अगर हमारे बाद भी कोई उसकी स्टडी करता है तो वो चीज़ प्रमाणित हो सकती है कि हाँ ये ऐसी है। मतलब ये ब्लैक कलर है तो हमारे बाद भी अगर कोई दूसरा भी देख रहा है तो उसको भी ये ब्लैक ही देखेगा, तो ये प्रमाणित हो सकता है जिस चीज़ का हम प्रमाण दे सकते हैं। तो कोई भी अवलोकन योग्य प्रमाण उसको हम कहते हैं तथ्य। अब सामाजिक तथ्य क्या होता है? तो सामाजिक तथ्य को दुर्खीम ने बताया तीन वर्ड में, बहुत इजी से आप समझ जाएंगे कि हमारा सोचना, हमारा अनुभव करना और हमारा कार्य करना, इनके जो तरीके होते हैं और जो कि व्यक्ति से बाह्य हैं लेकिन व्यक्ति उनको मानने के लिए बाध्य है, यही है सामाजिक तथ्य। तो इसमें जो वर्ड है हमारा, जो इन्होंने वर्ड यूज किया, हमारे कार्य करने, हमारे अनुभव करने, तो जो वर्ड है हमारा, इस पे जरा ध्यान देते हैं कि हमारे क्यों कहा। देखिए सिंपल सी बात है, दुर्खीम ने व्यक्ति को इंपॉर्टेंस नहीं दी ज्यादा, सब कुछ समाज को इंपॉर्टेंस दी। तो इन्होंने कहा कि कोई भी आ, ऐसी चीज जिसमें संपूर्ण समाज की चेतना निहित हो, सिर्फ एक व्यक्ति ने सोच लिया, ऐसा नहीं है वो सामाजिक तथ्य बन जाएगा, वो व्यक्तिगत तथ्य है। सामाजिक वो तभी बनेगा जब पूरा समूह उस चीज में बिलीव करे। तो सपोज that कि किसी एक व्यक्ति ने माना कि गाय की पूजा करना अच्छा होता है या फिर नीम की पूजा करना अच्छा होता है, शुभ होता है, तो उसने नीम की पेड़ की पूजा करनी शुरू कर दी, ठीक, या फिर गाय को सम्माननीय मानना शुरू कर दिया। तो ये पहले उसने सोचा तो उसके दिमाग में आया, ओके, तो ये हो गया उसका सोचना। उसके बाद आ, उसने ये चीज फील करी कि हाँ समथिंग ऐसा होता है कि अगर हम आ, सम्मान देते हैं गाय को या ऐसा कुछ करते हैं तो हमारे हमें आंतरिक शांति का अनुभव होता है, समथिंग कुछ कुछ ऐसा। तो आ, उसने अनुभव ये चीज़ करी, तो उसके बाद उसने इस चीज़ को कार्य रूप में परिणत कर दिया कि वो सम्मान देने लगा।
गाय को माता मानने लगा, तो वो सम्मान देने लगा। तो ये तो था व्यक्ति का, तो जब तक उसकी थॉट थी तो ये उसके अंदर था, लेकिन जब उसने ये अनुभव करके कार्य कर दिया और कार्य करने के बाद किसी दूसरे पर्सन ने उसको फॉलो किया, तीसरे ने फॉलो किया, फिर चौथे ने फॉलो किया, पूरे समूह ने उसको फॉलो करना शुरू कर दिया, तो वो व्यक्ति की चेतना से बाहर हो गया। अब व्यक्ति यदि चाहे तो उस तथ्य को बदल नहीं सकता कि गाय सम्माननीय होती है। अब इस तथ्य को यदि वो बदलना चाहेगा तो समाज उसको बदलने नहीं देगा, समाज उसको बाध्य करेगा कि तुमको ये मानना है। क्यों? क्योंकि परंपरा से वो चीज़ होती आ रही है, सामूहिक चेतना नहीं थे उसमें, तो उसको बदल नहीं सकता। जैसे हमारे यहाँ होली का त्योहार होता है, तो किसी ने तो स्टार्ट किया होगा कि होली का त्योहार ऐसे मनाया जाना चाहिए, तो हम लोग कलर खेलते हैं, एक दूसरे के गले मिलते हैं और एक दूसरे को शुभकामनाएं देते हैं, तो किसी ने तो स्टार्टिंग की होगी इस चीज़ की। लेकिन किसी एक व्यक्ति ने सोचा, उसने अनुभव किया, जब उसने कार्य रूप में परिणत कर दिया, उसके बाद उसको ढेर सारे लोग करने लगे, इसने किया, इसने किया, जब उसमें पूरा समूह उसको करने लगा, तो अब समूह की चेतना उसमें आ गई। अब जब समूह की चेतना आ गई तो अगर वो एक व्यक्ति जिसने स्टार्ट किया था वो खुद भी चाहे तो भी इसको बदल नहीं सकता, फिर वो इसको मानने के लिए बाध्य है और अब ये चीज उसकी चेतना से बाह्य हो गई। ठीक, तो ये समझ आया कि हमने हमारे सोचने यानी कि सामूहिक चेतना से जो चीज सोची जाती है, सामूहिक चेतना से जो चीज अनुभव की जाती है और सामूहिक चेतना के आधार पर पूरा समूह, पूरा समाज जो कार्य करता है, वो चीज है सामाजिक तथ्य, जो कि व्यक्ति की चेतना से बाहर है, व्यक्ति उसको मानने के लिए बाध्य है, उसमें कोई परिवर्तन व्यक्ति नहीं कर सकता क्योंकि उसमें सामूहिक चेतना निहित होती है, फिर समाज उसको पनिश करेगा। अब हम देख लेते हैं विशेषताएं, थोड़ा सा ज्यादा क्लियर होगा। सामूहिक सामाजिक तथ्य की क्या विशेषताएं होती हैं। तो पहला तो ये व्यक्ति से बाह्य होता है, मतलब व्यक्ति ने पहले तो स्टार्टिंग किसी पर्सन नहीं की होगी, लेकिन जब उसमें पूरे समाज की आ गई, पूरे समूह की आ गई, तो अब व्यक्ति से ये चीज बाहर हो गई। अब व्यक्ति नहीं उसमें चेंजेस कुछ भी कर सकता है, चाहे भी तो भी नहीं कर सकता है, तो ये व्यक्ति से बाह्य हो गई। अब उसको व्यक्ति मानने के लिए बाध्य है, समाज बाध्य करता है कि जो चीज पूरा समाज फॉलो कर रहा है, जिसमें सामूहिक चेतना आ चुकी है, उस चीज को तुम्हें फॉलो करना ही है, तुम्हें बाध्यता है कि तुम उस चीज को फॉलो करो, तुम उस चीज को बदल नहीं सकते, तो बाध्यता आ गई। उसके बाद सामान्यता, कि ये कॉमन होते हैं, कॉमन मतलब कि पूरा समाज उनको फॉलो करता है, तो ये कॉमन होती है, नहीं कि यहाँ पे ये चीज वहां पे वो चीज। अब देखो गाय का सम्मान होता है तो संपूर्ण भारत में होता है। अगर पेड़ों पेड़ पौधों में किसी पेड़ को पवित्र माना जाता है तो वो संपूर्ण भारत में माना जाता है, तो इसमें सामान्यता होती है। ठीक है, तो बाध्यता बाह्यता, बाध्यता और सामान्यता होती है। अगली चीज क्या है कि जो सामाजिक तथ्य होते हैं ये अवलोकन योग्य होते हैं, इनको कोई भी पर्सन अवलोकित कर सकता है एज ए ऑब्जेक्ट, एक वस्तु के जैसे। जैसे हम किसी प्राकृतिक विज्ञान में हम वस्तु के जैसे अवलोकित करते हैं, वैसे ही इसको अवलोकित किया जा सकता है। ये मापन योग्य होते हैं, इनका मापन किया जा सकता है। आ, कोई भी वैज्ञानिक तरीके से वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग करके, तुलनात्मक विधि, प्रयोगात्मक विधि, इनके द्वारा सामाजिक तथ्यों का मापन संभव है। तो इसका अवलोकन संभव है, मापन संभव है, इसका वैज्ञानिक रूप से अध्ययन भी संभव है, इसका वैज्ञानिक रूप से अध्ययन किया जा सकता है। तो वो सारी चीजें होती हैं सोशल फैक्ट में। सोशल फैक्ट को इन्होंने जरिया माना प्रत्यक्षवाद का जो सपना था उसको पूरा करने का। प्रत्यक्षवाद क्या होता है पहले मैंने समझाया था, लेकिन शॉर्ट में बता देती हूँ। प्रत्यक्षवाद का माने प्रत्यक्ष रूप से जो चीज हमने अवलोकित करी, जो चीज अवलोकित की जा सकती है, प्रत्यक्षवाद उसी को आ, सत्य मानता है। सत्य क्या है प्रत्यक्षवाद के अकॉर्डिंग? जो चीज प्रत्यक्ष रूप से अवलोकित की जा सकती है, जो हम सामने से देख सकते हैं, जिसका अवलोकन कर सकते हैं, परीक्षण, निरीक्षण वैज्ञानिक विधि से एज ए ऑब्जेक्ट, एक वस्तु के जैसे, तो वो है प्रत्यक्षवाद। तो इन्होंने कहा कि हम जब सामाजिक तथ्यों का अध्ययन करेंगे तो हम सामाजिक तथ्यों को एक वस्तु मानकर अध्ययन करेंगे, उसको हम ये नहीं मानेंगे कि इसमें हमारी कोई चीज आएगी, हमारी वस्तु व्यक्तिनिष्ठता, उसमें हमारे विचार नहीं जाएंगे, वो एक व्यक्ति होगा। जैसे हमें अगर किसी गांव की स्टडी करनी है तो वो पूरे गांव के लोग या पूरा एक यूनिट वो हमारे लिए एज ए ऑब्जेक्ट है, तो हम उसको एज ए ऑब्जेक्ट मानकर अध्ययन करेंगे। तो सामाजिक तथ्यों को वस्तु मानकर इसका वैज्ञानिक अध्ययन करना इन्होंने कहा दुर्खीम ने, और इसी के आधार पर इन्होंने प्रत्यक्षवाद को दिया कि प्रत्यक्षवाद में इसी चीज का अध्ययन होता। तभी इन्होंने परिभाषा दी समाजशास्त्र की कि समाजशास्त्र सामूहिक प्रतिनिधानों का विज्ञान है, जिसमें भी सामूहिक प्रतिनिधान मतलब जिसमें कलेक्टिव कॉन्शियसनेस आ जाए, ऐसे बिलीफ्स, ऐसे मॉरल्स जिनमें कलेक्टिव कॉन्शियसनेस आ जाए, ठीक। तो ये चीज इन्होंने बताई। इनको बोला जाता है emile durkheim को प्रकार्यवादी का, जो प्रकार्यवादी विचारधारा है या प्रकार्यवाद है, इसका जनक। वैसे तो स्पेंसर ने भी थोड़ा बहुत चीजें बताई हैं प्रकार्यवाद के बारे में, कॉम्ट ने भी थोड़ा थोड़ा बताया, बट प्रकार्यवाद को एक वैज्ञानिक तरीके से किसने लागू किया? आपके emile durkheim ने, इसलिए प्रकार्यवाद का जनक माना जाता है दुर्खीम को। दुर्खीम ने माना कि जो कुछ भी है सब कुछ समाज में निहित है, इंपॉर्टेंट कौन है? समाज, व्यक्ति उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब समाज के अलग-अलग घटक हैं, उसकी इकाइयां हैं, वो इकाइयां समाज को बनाए रखने में अपना योगदान देती हैं और समाज को बनाए रखती हैं। तो समाज के जितने भी घटक हैं, जितनी भी इकाइयां हैं, वो समाज को बनाए रखने में अपना योगदान देती हैं निश्चित तरीके से, और इनके बीच में इंटरकनेक्टेड संबंधित ये सब रहती हैं और समाज को सुचारू रूप से एक व्यवस्था के रूप में बनाए रखती हैं। ये है दुर्खीम का प्रकार्यवाद। ठीक, तो आज हमने क्या क्या पढ़ा? सोशल फैक्ट पढ़ा, प्रकार्यवाद पढ़ा, बुक्स जानी और प्रत्यक्षवाद के बारे में थोड़ा सा जाना। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको इसके लेक्चर के नोट्स चाहिए तो आप हमारे telegram group से जुड़ सकते हैं, वहाँ पे आपको इसके नोट्स मिल जाएंगे। आपको क्विज इससे रिलेटेड चाहिए तो भी आप हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जो कि पेड है। पेड में कैसे जुड़ना है ये मैंने पहले की वीडियो में आपको बताया हुआ है। एंड ऐसे ही पढ़ते रहिए, अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते रहिए। हाँ, वन मोर थिंग, अगर आप नहीं जुड़ सकते हैं तो आप हमारे वीडियोस को फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं, ऐसा कोई बाउंडेशन आप पे नहीं है। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए, अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते रहिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।